Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज का वीडियो जो है वो है class 10th Hindi course B का marking scheme. अर्थात CBSE ने हमें बताया है कि हमारे पास में क्वेश्चन पेपर किस तरीके से आएगा, क्या-क्या पूछा जाएगा, कितने मार्क्स का क्या क्वेश्चन रहेगा, किस क्वेश्चन में कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, वो कितने मार्क्स के होंगे, आपके पास ऑप्शन है या नहीं है, व्याकरण किस तरीके से पूछा जाएगा, आपके लेखन कार्य किस तरीके से पूछा जाएगा, तो सभी कुछ जो है ये आपको बताया जाएगा इस वीडियो में कि कैसे कैसे। और साथ ही जो कंटेंट आपका इस टर्म से हटाया गया है वो भी। तो चलिए देखते हैं क्या क्या है। तो याद रखिएगा हमारे पास जो दो पुस्तकें दी गई हैं उसके अलावा हमारे पास व्याकरण और कुछ जो है लेखन कार्य भी है। तो जब आपको एक चीज़ जो सबसे मस्ट याद रखनी है वो है आपका पेपर कोड, यानी कि Course B में जो है वो हमारे पास में आता है आपका जो सिलेबस जो आ रहा है, जो भी आ रहा है उसका जो कोड रहेगा वो आपको याद रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो क्या है वो है हमारा 085। इसको बहुत ध्यान रखना है कि आपको पता है 10th में दो सिलेबस चलते हैं, कोर्स ए और Course B. तो कोर्स ए और बी का जो है वो बुक्स भी अलग-अलग होती हैं और कोड भी अलग-अलग होता है। तो Course B में हमारा कोड क्या रहेगा, 085। अब आते हैं परीक्षा हेतु पाठ्यक्रम विनिर्देशन 2022 और 23, यानी 2022-23 में हमारे पास जो दिया जा रहा है सिलेबस और किस तरीके से क्वेश्चन पेपर आएगा, ये चीज़ का निर्देश जारी किया गया है। क्या है, प्रश्न पत्र दो खंड यानी खंड आ और बा में पूछा जाएगा, यानी पूरा प्रश्न पत्र हमारे पास दो खंडों में विभक्त है, खंड आ और खंड बा में। तो खंड आ में 45 वस्तुपरक प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनमें से 40 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। आपको टोटल 45 क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, जिनमें आपको 40 क्वेश्चन करने हैं। वस्तुपरक यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न आपसे खंड आ में पूछे जाएंगे। फिर है खंड बा में वर्णनात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे, प्रश्नों में उचित आंतरिक विकल्प दिए जाएंगे। तो खंड बा में हमारे पास क्या है, जो है वो है डिटेल आपको लिखना है, वर्णनात्मक प्रश्न लिखने हैं, जिसमें आपके पास पाठ्य पुस्तक से भी रहेगा और प्लस लेखन कार्य भी रहेगा। तो पूरा डिटेलिंग के साथ इसे हमें इसका उत्तर देना होगा। अब ये जो है इनके सबके अंदर विकल्प रहेंगे, ऑलरेडी आपके साथ ऑप्शंस रहेंगे। टोटल है भारांक 80 वार्षिक परीक्षा और 20 आंतरिक मूल्यांकन। तो ये जो पूरा आपके सामने है, ये जो क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा ये टोटल 80 मार्क्स का होगा, यानी कि बोर्ड एग्जामिनेशन का आपका 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा और 20 मार्क्स आपके इंटरनल असेसमेंट के मिलेंगे, यानी आंतरिक मूल्यांकन जो क्या-क्या है, कैसे मिलेंगे आपको 20 मार्क्स जो आपके स्कूल की तरफ से प्रोवाइड कराए जाएंगे और किस बेसिस में मिलेंगे ये भी आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले जो हम आ रहे हैं वो है हमारा आपका प्रश्न पत्र कैसे आएगा। तो निर्धारित समय जो रहेगा वो तीन घंटे का है और भारांक अस्सी है। क्लियर? यानी कि तीन घंटे का समय दिया जा रहा है और पूरा क्वेश्चन पेपर 80 मार्क्स का आपके पास है। तो परीक्षा भार विभाजन है, यानी कि अंक डिवीजन आपको दिया जा रहा है। कैसे? विषय वस्तु जो है, सबसे पहले खंड आ है, वस्तुपरक प्रश्न पूछे गए हैं, यानी कि खंड आ में टोटल आपके पास में वस्तुपरक यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे गए हैं। क्या है यहाँ पर देखिए, दो अपठित गद्यांश लगभग 200 शब्दों के बिना किसी विकल्प के one into five is equal to five, one into five is equal to five, दोनों गद्यांशों में एक अंकीय पांच पांच प्रश्न पूछे जाएंगे और टोटल ये होगा आपका टेन मार्क्स का। यानी कि जो अपठित गद्यांश यानी कि आ का जो पहला प्रश्न है उसमें आपसे अपठित गद्यांश पूछे जाएंगे। आपके पास दो गद्यांश रहेंगे, कोई ऑप्शन नहीं है, दोनों ही गद्यांश आपको करने हैं। वो गद्यांश आपके जो हैं वो 200 वर्ड्स के रहेंगे। हम्म अब इनके इन्हीं गद्यांश पे आधारित आपसे पांच प्रश्न पूछे जाएंगे। पांचों प्रश्न बहुविकल्पी रहेंगे, आपको पांचों ही प्रश्न करने हैं, कोई ऑप्शन नहीं है और सारे ही प्रश्न एक एक नंबर के हैं। तो मतलब एक अपठित गद्यांश के पांच और दूसरे अपठित गद्यांश के पांच, तो टोटल हो गए दस क्वेश्चन आपके और ये हो गए टेन मार्क्स के, यानी कि दोनों ही गद्यांश करने हैं, कोई ऑप्शन आपके पास में नहीं। फिर आते हैं प्रश्न संख्या दो पे, व्यवहारिक व्याकरण के आधार पर बहुविकल्पात्मक प्रश्न एक अंक जो है वो है सोलह प्रश्न, एक अंक का सोलह प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अब क्या है, कुल 21 प्रश्न पूछे जाएंगे जिनमें से केवल 16 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। जो प्रश्न संख्या दो है वो आपका टोटल व्याकरण पर आधारित है। व्याकरण के आपके पास चार टॉपिक थे, रचना के आधार पर वाक्य के भेद थे, मुहावरा था, समास थे आपके और साथ ही साथ पदबंध था। तो ये चार जो टॉपिक हैं आपसे ये व्याकरण में पूछे गए थे। इनमें टोटल 21 प्रश्न पूछे जाएंगे, मगर आपको 16 प्रश्न करने हैं और हर प्रश्न एक नंबर का है और सभी बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे, यानी कि एमसीक्यूज क्वेश्चंस रहेंगे। अब ये क्या है देखिए, पदबंध पर आपको पांच प्रश्न पूछे जाएंगे जिसमें आपको चार प्रश्न करने हैं, तो ये हो जाएगा आपका चार मार्क्स का। फिर आते हैं रचना के आधार पर वाक्य रूपांतरण, पांच प्रश्न पूछे जाएंगे, चार प्रश्न करने हैं, इसमें आपके पास चार मार्क्स आ गए। फिर है समास में आपसे पांच प्रश्न पूछे जाएंगे और आपको चार प्रश्न करने हैं, ये हो गए आपके चार मार्क्स के। फिर आ गए मुहावरे, छह पूछे जाएंगे, छह में से चार करने हैं, चार मार्क्स के, तो टोटल सोलह मार्क्स के आपका व्याकरण आ जाएगा। तो याद रखिए बहुविकल्पीय प्रश्न है, बहुत सावधानी के साथ ये सभी आपको तैयार करने होंगे, यानी कि हर एक डिटेलिंग आपको बहुत अच्छे से व्याकरण में समझनी है।
तो ये हो गया आपका खंड आ के पहला और दूसरा प्रश्न। अब आते हैं तीसरे प्रश्न पे। तीसरे प्रश्न में आपसे जो आपकी पाठ्य पुस्तक है स्पर्श, वो पूछी जाएगी। अब ये भी बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे। देखिए सबसे पहले आ रहा है काव्य खंड। तो काव्य खंड में आपसे पहला जो प्रश्न पूछा जा रहा है वो है पठित पद्यांश पर एक अंकीय पांच बहुविकल्पीय प्रश्न। यानी कि आपको काव्य खंड में जितनी भी कविताएं हैं, दोहे हैं, ये सब में से कुछ भी दिया जा सकता है, ये दिया जाएगा और उसी पे आधारित आपसे पांच बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। पांचों ही प्रश्न करने हैं, एक नंबर का एक प्रश्न है, तो टोटल पांच हो गए। फिर आते हैं स्पर्श भाग दो से निर्धारित कविताओं के आधार पर एक अंकीय दो बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे जो वन इंटू टू रहेंगे। कहने का मतलब है जो आपके काव्य खंड के जितने भी चैप्टर हैं उनमें से किसी भी चैप्टर में से कोई दो प्रश्न पूछे जाएंगे, कोई भी दो प्रश्न बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, दोनों ही आपको करने हैं वन इंटू टू, यानी कि एक नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा, तो दो नंबर आपके यहाँ दो प्रश्न पूछे गए तो दो नंबर के हो जाएंगे, तो टोटल सात मार्क का आपका काव्य खंड हो जाएगा। फिर उसके बाद हम आते हैं गद्य खंड पे। हमारी जो स्पर्श की बुक है वो दो खंड में विभक्त है ना, काव्य खंड और गद्य खंड। अब हम आते हैं गद्य खंड में। गद्य खंड में पहला प्रश्न है अपठित गद्यांश पर एक अंकीय पांच बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर अब जो भी गद्य के आपके जितने भी चैप्टर हैं उन चैप्टर्स में से कोई भी एक पैराग्राफ आपके सामने रखा जाएगा और उस पैराग्राफ पे आपसे पांच प्रश्न पूछे जाएंगे। पांचों ही प्रश्न करने हैं, कोई ऑप्शन नहीं है, एक मार्क्स का एक क्वेश्चन है, तो पांच प्रश्न है, एक नंबर का एक है, तो टोटल फाइव मार्क्स हो गए। फिर आते हैं स्पर्श भाग दो से निर्धारित गद्य पाठों के आधार पर विद्यार्थियों की उच्च चिंतन क्षमताओं एवं अभिव्यक्ति का आंकलन करने हेतु एक अंकीय दो बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। अब आपका जो गद्य खंड है उसमें सारे चैप्टर्स में से कहीं से भी आपसे दो बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सिर्फ दो, और दोनों ही आपको करने हैं। तो एक नंबर का एक आंसर रहेगा, तो दो हो गए, तो ये आपके फाइव प्लस टू यानी कि आपका सेवन मार्क्स, सेवन मार्क्स का आपका काव्य खंड, सेवन मार्क्स का आपका गद्य खंड। तो ये तो टोटल हमारा क्या हो गया, सेक्शन आ, ठीक है, जहां पर खंड आ, जहां पर आपको टोटल बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे गए, जिसमें आपका अपठित गद्यांश हो गया, व्याकरण हो गई, दोनों ही पुस्तक के आपके गद्यांश और कुछ प्रश्न हो गए, गद्यांश पद्यांश और कुछ प्रश्न हो गए। अब हम आते हैं खंड बा, जहां पर आप टोटल वर्णनात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी पे आपको यहाँ पर आंसर टोटल डिटेल में देना है। अभी कैसे पूछा जाएगा देखिए, तो खंड बा में जो पहला प्रश्न यानी कि हमारे प्रश्न पत्र का चौथा प्रश्न है, पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग दो से पूछा जा रहा है। पहला जो प्रश्न है वो हमारी पाठ्य पुस्तक स्पर्श से पूछा जा रहा है। इसमें क्या है, स्पर्श गद्य खंड से निर्धारित पाठों के आधार पर तीन में से दो प्रश्न पूछे जाएंगे, तीन अंक मल्टीप्लाई बाय टू प्रश्न, दो प्रश्न है लगभग साठ शब्द के। ध्यान रखिए, गद्य खंड में से, स्पर्श के गद्य खंड में से आपसे तीन प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें आपको दो प्रश्न करने हैं, जिनके आंसर आपको सिक्सटी जो सिक्सटी जो वर्ड्स हैं उनमें देना है, और एक प्रश्न जो है वो आपका तीन मार्क्स का रहेगा। तो टोटल कितना हो गया, सिक्स मार्क्स का। तो आपको समझ में आया, स्पर्श में जो आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो सिर्फ तीन दिए जाएंगे, तीन में से दो करने हैं, एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का आपका रहेगा। अब आते हैं आपका स्पर्श के काव्य खंड से। सेकंड क्वेश्चन, अभी हमने गद्य खंड देखा, अब काव्य खंड में, काव्य खंड से निर्धारित पाठों के आधार पर तीन में से दो प्रश्न पूछे जाएंगे, तीन अंक के रहेंगे, दो प्रश्न है जो साठ। तो अब आपका सेम वही चीज है, काव्य खंड से भी आपसे कितने तीन प्रश्न पूछे जाएंगे, जो आपको दो प्रश्न करने हैं, उनकी वर्ड लिमिट रहेगी सिक्सटी, यानी कि साठ शब्दों में उसके आपको उत्तर देने हैं, और एक प्रश्न का अंक जो रहेगा वो है तीन। तो कितने हो गए, दो प्रश्न करने हैं तो छह मार्क्स का आपका ये हो जाएगा। फिर हम आते हैं हमारी पूरक पाठ्य पुस्तिका संचयन भाग दो से। अब क्या है, आपके स्पर्श हो गई संचयन। पूरक पाठ्य पुस्तक संचयन के निर्धारित पाठों में से तीन में से दो प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनका उत्तर लगभग साठ शब्दों में देना है। अब क्या है, अब आपको जो हमारी पाठ्य पुस्तक संचयन है उसके जितने भी पाठ हैं उन पाठों में से आपको क्या आप देख रहे हो, तीन में से दो प्रश्न पूछे जाएंगे। कितना, तीन में से दो प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनका उत्तर लगभग साठ शब्दों में आपको देना है। और ये दो दो प्रश्न है, एक प्रश्न आपका तीन मार्क्स का है, तो ये हो गए टोटल सिक्स मार्क्स के। ठीक, अब आते हैं हमारे लेखन कार्य पे। प्रश्न संख्या पांच से हमारा लेखन कार्य, रचना अभिव्यक्ति का जो हमारा टॉपिक था, यानी कि आपको रचनात्मक तौर पर अपनी अभिव्यक्ति करनी है। टॉपिक के आधार पर क्या है वो देखते हैं। पहला है, अब लेखन सेक्शन जो क्वेश्चन नंबर फाइव है उसका सेक्शन नंबर वन है आपका, संकेत बिंदु पर आधारित समसामयिक एवं व्यवहारिक जीवन से जुड़े हुए किन्हीं तीन विषयों में से किसी एक विषय पर लगभग सौ शब्दों में अनुच्छेद लेखन पांच अंक का आपका एक प्रश्न है, विकल्प सहित है। अब यहाँ पर आपके सामने क्या है, तीन टॉपिक दिए जाएंगे, उन तीन टॉपिक्स के अंदर आपको संकेत बिंदु दिए जाएंगे, उन्हीं संकेत बिंदु के आधार पर आपको अनुच्छेद लेखन करना है। अब तीन है, तीन में से एक करेंगे तो उसका मार्क एक प्रश्न कितने का है आपका, पांच नंबर का एक प्रश्न होगा।
फिर आते हैं दूसरा प्रश्न पर, अभिव्यक्ति की क्षमता पर केंद्रित औपचारिक विषयों में से किसी एक विषय पर लगभग 100 शब्दों में पत्र लिखिए। अब क्या है, अब आपको पत्र लिखना है। इसमें भी आपके पास विकल्प रहेगा, दो पत्र रहेंगे, दोनों में से एक करना है। आपके पास औपचारिक पत्र है, इसकी वर्ड लिमिट 100 रहेगी और ये आएगा आपका 5 मार्क्स का, यानी 5 नंबर का आपका एक क्वेश्चन रहेगा। तो ये हो गया अनुच्छेद लेखन और पत्र लेखन। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट, अभिव्यक्ति की क्षमता पर केंद्रित औपचारिक विषयों में किसी एक विषय पर लगभग आपको पत्र लिखना था। फिर दूसरा है व्यवहारिक जीवन से संबंधित विषयों पर आधारित लगभग 80 शब्दों में सूचना लेखन, 4 अंक का एक प्रश्न विकल्प सहित। अब आपको टॉपिक दिया जाएगा, ऑप्शंस रहेंगे आपके पास में। सूचना लेखन कि हम किसी को सूचना जब प्रदान करते हैं तो वो टॉपिक आपको लिखना है, सूचना आपको तैयार करनी होगी। एक आपको बनानी है, कितने अंक, कितने शब्दों की, 80 शब्दों की आपको सूचना बनानी है, 4 अंक का ये प्रश्न रहेगा। फिर आते हैं विषय से संबंधित लगभग 60 शब्दों के अंतर्गत विज्ञापन लेखन करना है। अब आपको क्या करना है, विज्ञापन कर बनाना है। कितने शब्दों का, 60 शब्दों का। ऑप्शन रहेंगे, दो में से एक विज्ञापन रहेगा आपके पास में, जो आपको सही लेवल करना है, और ये 3 अंक का आपका एक विज्ञापन होगा। अब आते हैं पांचवें प्रश्न पर, दिए गए विषय या शीर्षक के आधार पर रचनात्मक सोच के साथ लगभग 100 शब्दों में लघु लघु कथा लेखन करिए। अब आपको क्या है, आपको शीर्षक दिया रहेगा, आपके पास ऑप्शंस भी रहेंगे, आपको लघु कथा लेखन करना है, दोनों में से कोई एक करना होगा, आपको एक ही करना है। 5 नंबर की आपकी लघु कथा लेखन रहेगी। अब मान लीजिए आपको लघु कथा लेखन नहीं करना है, तो उसके बाद आपके पास नेक्स्ट ऑप्शन क्या है, नेक्स्ट ऑप्शन है आपके पास में विविध विषयों पर आधारित लगभग 100 शब्दों में औपचारिक ईमेल लेखन करना है। अब आपको अगर लघु कथा नहीं लिखनी है तो आपको एक ईमेल लेखन करना होगा जो आपका 100 शब्दों का ही रहेगा। तो दोनों में से एक करना है, जो भी आप करेंगे वो 5 नंबर का आपका होगा। तो ये हो गया हमारा लेखन कार्य। अब आते हैं आंतरिक मूल्यांकन यानी इंटरनल असेसमेंट। जो ये तो टोटल हमें जो 80 मार्क्स का प्रश्न पत्र दिया जाएगा वो हमने अभी तक देख लिया। 20 मार्क्स जो आपको स्कूल की तरफ से दिए जा रहे हैं वो किस बेसिस पे दिए जा रहे हैं, तो इसमें आपका है सामयिक आलंकन, यानी कि समय समय पर आपके जो टेस्ट टेस्ट होते रहते हैं उसमें उसमें से आपको 5 मार्क्स आपके दिए जाएंगे। फिर है बहुविध आकलन, और भी कई तरह की एक्टिविटीज होती रहती हैं आपके स्कूल्स में आपके सब्जेक्ट्स को लेकर, उस पे आंकलन रहेगा जो वो है भी फाइव फाइव मार्क्स का। फिर है पोर्टफोलियो, आपको बहुत सारे प्रोजेक्ट्स दिए जाते हैं, आपकी बुक्स कॉपीज का आपका वर्क रहता है, इन सब पर आधारित आपको 5 मार्क्स दिए जाएंगे। फिर है श्रवण एवं वाचन, आपकी जब क्लास लगती है तो आप वहां पर चीज़ों को कितनी अच्छी तरीके से समझते हैं, फिर उन एक्टिविटीज़ में आप कितनी अच्छी तरीके से अपनी भावनाओं को या अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हैं, इन सभी कौशल को के आधार पर आपके अध्यापकों द्वारा आपको पाँच मार्क्स दिए जाएंगे। तो इस टोटल का आपका हो गया ट्वेंटी मार्क्स, ठीक है। तो इंटरनल असेसमेंट आपके कितने ट्वेंटी मार्क्स का हो गया और एटी आपका क्या हो गया, बोर्ड एग्जामिनेशन पेपर, तो टोटल हो गया हंड्रेड, ठीक है। तो ये हो गया आपका बोर्ड एग्जामिनेशन की marking scheme और साथ ही इंटरनल असेसमेंट। अब आपके लिए इसमें बुक्स कौन-कौन सी बताई गई हैं बोर्ड ने, क्या बताई हैं आपकी है स्पर्श भाग दो एनसीईआरटी नई दिल्ली द्वारा प्रकाशित नवीनतम संस्करण, दूसरा है संचयन भाग दो एनसीईआरटी नई दिल्ली द्वारा प्रकाशित नवीनतम संस्करण। तो ये दो पुस्तक आप लोग को दी गई है जिस पर आपको लेकर आप करना है। फिर उसके बाद हम आते हैं कुछ पोर्शन जो है वो आपकी इन पाठ्य पुस्तक से इस टर्म के लिए हटा दिया गया है। कहने का मतलब है इस सेशन में आपसे जो इन दोनों ही पुस्तकों से नहीं पूछा जाएगा, यानी कि क्या है, निम्नलिखित पाठों से प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग दो, सबसे पहले स्पर्श भाग दो में जो पाठ हटाए गए हैं वो क्या है, बिहारी जी के दोहे, पूरा का पूरा पाठ हटा दिया गया है, आपसे नहीं पूछा जाएगा। फिर आते हैं महादेवी वर्मा का मधुर मधुर मेरे दीपक जल, पूरा पाठ हटा दिया गया है, ये काव्य खंड से ये दो हटाए गए हैं। गद्य खंड में अंतोन चेखव की गिरगिट, ये पूरा पाठ कहानी हटा दी गई है। फिर है पूरक, पूरक पुस्तक संचयन भाग दो, पुस्तक में कोई परिवर्तन नहीं है, कोई भी पार्ट नहीं हटाया गया। जो इसमें हमारे पार्ट हैं ये सारे ही रहेंगे, इसमें से कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है। तो मतलब टोटल आपसे पूछा जाएगा। तो ये मैंने आपको पूरा टोटल बता दिया, आपकी marking scheme क्या रहेगी, किस तरीके से आपसे पूछा जाएगा बोर्ड एग्जामिनेशन में, इंटरनल असेसमेंट क्या रहेगा और साथ ही क्या पोर्शन डिलीट किया गया है। तो बस आप इसी बेसिस पे अपने बोर्ड एग्जामिनेशन की तैयारियां स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि अभी से हर एक चीज़ को आप डिटेल से पढ़ते चलोगे तो बिल्कुल ही कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। Thank you for watching, bye bye.